बात करें इंटरनेशनल मीडिया की, इंटरनेशनल मीडिया जो है इस टाइम लोगों मतलब को एक मौका मिल गया है पाकिस्तान पे बातें करने का। आप क्या समझते हैं कि जैसे आगे ही पाकिस्तान की इमेज हम देखें तो कहा जाता है बैगर्स, क्या लगता है इस क्राइसिस के बाद कौन हम ट्रस्ट करेगा?
मिस बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि हम अपने ही होमलैंड को, अपनी कंट्री को डिग्रेड करें। अनफॉर्चुनेटली हमें डिग्रेड करना पड़ता है। क्यों करना पड़ रहा है, उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पर निज़ाम कुछ ऐसा बन गया है हमारा कि आप एटलीस्ट फॉरेन कंट्रीज़ में देखें ना, जो हमें बातें कर रही हैं, उनके पास मौका उनको क्यों मिला, वो ये वजह है क्योंकि उनके कंट्री में अगर वहाँ का सिटीज़न कोई टैक्स पे करता है ना, तो प्रॉपर उन पर वो टैक्स यूज़ होता है। हमारे यहाँ कंट्री में इतना कोई बुरा निज़ाम है कि हम भी टैक्स पे करते हैं, हम भी हर चीज़ का हर प्रॉपर टैक्स पे कर रहे हैं हर चीज़ का, लेकिन वो टैक्स ही कहाँ जा रहा है। हमारी इतनी फंडिंग हो रही है, जो आ, हमारे ओवरसीज़ भाई हैं, हमारे जो दूसरी कंट्रीज़ में हैं, लेकिन वो पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत करते हैं, वहाँ बैठ के पाकिस्तान के लिए इतनी फंडिंग करते हैं, वो पैसा कहाँ जाता है? अब
हमारे टैक्स के अलावा जो एड आती है वो कहाँ जाती
है? एड भी मैं वही बता रहा हूँ ना आपको, ये पिछले दिनों एक हमारे पे सैलाब की सूरत में एक आफत आई है अगर, तो उसमें भी देखें, मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि मैं ख़ुद भी हाल रोड में इत्तफाक ग्रुप का मेंबर हूँ, तो हमने करोड़ों में समझ ले ताजर बरादरियों से, ताजर बरादरी जो ट्रेडर्स थे ना वहाँ पर, हमने करोड़ों में उनसे फंडिंग इकट्ठी भी की है। अगर मतलब कहने का मकसद ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम कभी भी पीछे नहीं हटते किसी भी चीज़ से, किसी भी वक्त में, किसी भी ऐसी मुश्किल घड़ी में हम कभी पीछे हटे नहीं हैं। लेकिन फिर भी हमें ये समझ नहीं आती कि जो पैसा हम हुकूमत को दे रहे हैं वो किधर जा रहा है। हम खुद इकट्ठा करें तो शायद बहुत ज़्यादा हो जाता है वो, लेकिन
अगर हम बात करें ना बरसगीर की, तो बरसगीर में अगर हम देखें तो हमें ये वतन, ये मुल्क सिर्फ इस रीज़न पे मिला था कि आज़ाद रहे, खुद मुख्तारी से रहें, खुद मुख्तार खाएं, खुद मुख्तार जिएं। कायद आज़म का यही विजन था। लेकिन खुद मुख्तारी तो हमें पता नहीं मिली कि नहीं मिली, आज़ादी ज़रूर मिल गई, अलग वतन। अगर हम बात करें बरसगीर की ही, तो जब हिंदूज़ वहाँ पे अलग हुए, इंडिया एक, एक अलग सेकुलर स्टेट बना, वहाँ पे पैंतीस करोड़ मुसलमान और डेढ़ अरब उनकी कुल आबादी हो जाती है। उन्होंने डेढ़ अरब आबादी को लेकर कंट्रोल करके इतना लंबा वी एन स्टार्ट किया और आज वो कहाँ पर बैठे हैं। क्या लगता है कि हमने फिर अच्छा किया था अलग होकर जो हमें ये सब फेस करना पड़ा?
नहीं नहीं मिस, अगर आप अलग होने की बात करें, अल्हम्दुलिल्लाह आज़ादी जो है वो एक हज़ार नेमत है।
सर आज़ाद है ना, वही तो कह रही हूँ, आज़ादी है सिर्फ हमारे पास। उस आज़ादी का सिर्फ एक आज़ादी, वो तो कायद आज़म का विजन था आज़ाद हूँ, उसके बाद तो वो चले गए, लेकिन आज़ादी तो हमें मिली, लेकिन उसके बाद क्या मिला?
उसके बाद अनफॉर्चुनेटली हमें नहीं मिला, क्योंकि उसके जो ड्रॉबैक है ना ये वाला, उसकी रीज़न भी तो हम खुद ही है ना। हम हमारा इंतखाब ही गलत है, हम इंतखाब गलत लोगों का करते हैं। हमें कोई बंदा चार साल तक भूख दे रहा है ना अगर, और लास्ट ईयर अगर हमें वही बंदा कोई थोड़ा बहुत बेहतरी करके दिखा दे, तो हम इस तरह उससे गुण गाते हैं कि जब जैसे हम चार साल की तकलीफ़ें सारी भूल जाते हैं।
तो बस इसका फेलियर की यही रीज़न है कि हमारा अपना ही इंतखाब, हमारी जो लोगों की सोच है वो बदलनी पड़ेगी। एक कंट्री की एक कहावत है ना, वो कहते हैं आप मुझे पढ़े लिखे या एजुकेशन सिस्टम अच्छा दें तो आपको तरक्की याफ्ता मुल्क मिलेगा। हमारे यहाँ तरक्की का निज़ाम ही नहीं है, एजुकेशन का निज़ाम नहीं है, हमारे पास इतनी मतलब समझ लें कि वैसी मेंटालिटी ही नहीं है। हमारी मेंटालिटी क्या है, आज भी वो खामोश वोटर जो हमारे वडेरे या कुछ भी कह लें, वो खामोश वोटर हैं, वो पूरा साल बोलेंगे नहीं, जब इलेक्शन का दिन आएगा जाके चुप करके वोट कास्ट करके आ जाएंगे और उसी बंदे को करेंगे जो मतलब हमारा रेफरेंस सिस्टम है। बिरयानियों के डिब्बों पे वोट बिक रहे हैं यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली, तो वहाँ हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
आप क्या कहना चाहोगे, ये जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पाकिस्तान में मुश्किल हालात पे बढ़ते जा रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ये कम होंगे इसी तरह अगर सिचुएशन चलती रही पॉलिटिशियंस की?
अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हम अगर हम खुद खुद सही हो जाएंगे ना तो ये चीज़ें कम हो सकती हैं। हमें
हम खुद कैसे सही हो सकते हैं?
जैसे अब हमें खुद सही होना पड़ेगा।
क्या आपको लगता है एजुकेशन, क्या आपको लगता है डेमोक्रेसी, क्या आपको लगता है कि बजाते हम करप्शन ना करके
करप्शन जैसे जितनी हम खुद हमें खुद अच्छा बनना पड़ेगा ना इसके लिए। अगर हम अगर हम करप्शन अगर खुद दे रहे हैं तो कोई हमसे खुद तो नहीं ना लेके जा सकता है। अगर हम खुद देंगे तो करप्शन तो होगी ना करप्शन। इस वजह से हमें खुद को अपने आप को रोकना चाहिए, करप्शन बिल्कुल ख़त्म करनी चाहिए अपने मुल्क में और अपनी एजुकेशन का।
आ, को, आ, अगर मैं आपसे बात करूँ सात पड़ोसी मुल्क इंडिया की, क्या लगता है उनके अंदर जो लोग हैं वो भी हम जैसे हैं, लेकिन वो डेवलपमेंट के आगे बहुत चले गए हैं, कैसे?
क्योंकि उनमें करप्शन कम है, बाहर के मुल्कों में करप्शन कम है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी में करप्शन कम है बाहर के। और हमें चाहिए कि हमें भी हमारे मुल्क में भी करप्शन ज़्यादा से ज़्यादा कम हो और एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएँ। क्योंकि अब जैसे ही अब कोई भी हम कोई भी डिग्री हम पाकिस्तान से हासिल करते हैं और जो लोग ज़्यादातर पाकिस्तान में जॉब्स ही नहीं मिलती। जैसे अब आगे देखें जॉब्स ही नहीं है पाकिस्तान में, क्योंकि हमारे ज़्यादातर ज़्यादातर जो हैं जो डिग्री याफ्ता लोग वो बाहर जाके काम कर रहे हैं।
फूड क्राइसिस, अगर हम पाकिस्तान की बात, फूड क्राइसिस हम लोग किस तरह काबू करके गिलगित या फिर ये जैसे हमारे हैं दूसरे एरियाज़, दूसरे सिटीज़, उनको कैसे कम कर सकते हैं?
जैसे हम खुद हमें भी चाहिए ना कि हम खुद अपने जो हम एक ज़्यादातर एक रोटी खा सकते हैं हम ज़्यादातर, तो उनको भी हम बाहर मुल्क ज़्यादातर पहुँचा पहुँचाए, हमें अपने आप काम करके ना उनको देना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादातर।
सही बात है, बिल्कुल ऐसे। बहुत अच्छा लगा, thank you so much.
मैं जॉब करता हूँ।
बिल्कुल सही। सर, आज का बेसिकली क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि अगर अभी की बात करें फूड क्राइसिस की, तो फूड क्राइसिस में हम देख सकते हैं गिलगित के हालात, बलूचिस्तान के, अगर पूरे पाकिस्तान की भी बात करें तो भी हालात ख़राब ही हैं, लेकिन ज़्यादा जो हैं वो इन एरियाज़ के हैं। अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक एक कंट्री उठकर हम पर तबासरा कर रही है, बातें कर रही है, और एक पूरी सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रही है जिसके अंदर हर कंट्री के, जो कि पाकिस्तान की बात करें, वो सबका उन्होंने लगाया और कह रहे हैं कि ये देखो भाई पाकिस्तान के हालात अलग हो के ये मिला इनको। क्या कहते हैं आप इस बारे में?
मैं पाकिस्तान के हालात हम लोगों ने खुद ख़राब किए हुए, हम लोग खुद सही नहीं है। हर बंदे को इंडिविजुअली अपना काम करना चाहिए और दूसरे के काम में टांग नहीं अड़ानी चाहिए, तो हालात सही हो जाएंगे। जो भी हो रहा है इंटर हम खुद ही उसके रिस्पॉन्सिबल है,
अगर हम बिज़ात मुसलमान देखें तो हम लोगों में आपको क्या लगता है वो मुस्लिम्स वाली चीज़ें रह गई हैं या हैं जिन पर अमल करना चाहिए और जिन पर अमल करके हम शायद बहुत आगे जा सकते हैं? लेकिन
हम नहीं करते। बेसिक चीज़ तो यही है कि जो मैं मतलब मैं हूँ या जो भी हम सारों ने कौल फ़ेल में तज़ाद है, जो हम तो हमें मतलब जैसे उस पे हम अपना लें और अपना काम सही ईमानदारी से करें तो हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं।
बरसगीर की अगर बात करें तो बरसगीर में हमारा कायद आज़म का विजन था कि भाई अलग वतन हो ताकि ख़ुद मुख्तारी से हम लोग आज़ादी से जिएँ, ऐसे ही है। लेकिन वो आज़ादी हमें मिल तो गई, लेकिन आज़ाद हम रहना नहीं चाहते या आज़ादी हमें पसंद नहीं आ रही। क्या वजह है जो कि हम इस तरह की चीज़ों को प्रेफर करते हैं जो हम पे मुसल्लत रहे?
बेसिकली चीज़ तो यही है ना कि हम अपना काम नहीं कर रहे, मतलब स्टडीज़ हमारी है नहीं, सोशल मीडिया पे हम डिपेंड करते हैं, जो Facebook पे जो वीडियो ट्विटर्स वगैरह पे नज़र आता है उसी को हम समझते हैं कि ये सच है। स्टडी हमारी ये है नहीं। जिस तरह फॉर एग्जांपल रिलीजियस है, रिलीजियस चीज़ों पे हम कुछ एक तबके पे डिपेंड करते हैं। <clears throat> Religion में इस्लाम में या हिफ्ज़ की तरफ, मदरसे की तरफ हम उस बच्चे को भेजते हैं जो दुनिया में कोई भी काम नहीं कर सकता, जो बिल्कुल फ्री होता है, तो हम उसको इस्लाम की खिदमत पे लगा लेते हैं। बाकी हमारी दुनियावी काम है वो स्टडी हम करते नहीं है। अगर स्टडी करें और सारे प्रॉपर, जिस तरह यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में भी है, जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ है, अगर थीसिस वगैरह करते हैं तो उसमें टीचर्स उसको सही पढ़ाते नहीं है, ज़्यादातर यही कह देते हैं कि जी आप ये है वो यूट्यूब से देख लें, और अपने कुछ उसमें research पेपर आपको देते हैं कि जी आप उसको ना रेफरेंस रेफरेंस दें अपने उसमें अगर रिलेवेंट है कि नहीं। मैं एजुकेशन पे कर रहा हूँ, उन्होंने किसी और चीज़ पे किया हुआ है research, I R भी किया होगा, वो कहते हैं इसका भी रेफरेंस दो। तो हर बंदा इधर जो है, मैं वही बात कहूँगा कि हर बंदा अपना काम नहीं कर रहा ईमानदारी से। ईमानदारी से हर बंदा अपना काम करे, स्टडी करे, तो हम और हर कुछ हासिल कर सकते हैं। और दूम
अगर हम बात करें बरसगीर की, दोबारा से मैं आपको कहूँगी कि बरसगीर की बात करें तो वहाँ जब अलग हुए थे तो इंडिया करोड़ है, यहाँ पर पच्चीस करोड़ है, पैंतीस करोड़। और हिंदुइज़्म को अगर हम डेढ़ अरब टोटल किया, वो डेढ़ अरब को उन्होंने कंट्रोल करके विजन स्टार्ट करके कहाँ से कहाँ ले गए हैं। और यहाँ पर पच्चीस करोड़ को ना स्टेबिलिटी मिल रही है, ना खाना मिल रहा है, और लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं।
तो मेन चीज़ तो ये है ना कि वहाँ डेमोक्रेसी चल डेमोक्रेसी चलती रही, वो हमारे यहाँ में डेमोक्रेसी नहीं चलती रही। जितने भी डिक्टेटर्स वगैरह आए उन्होंने यही इस्लाम का नारा लगाया, राइटर्स का, और उन्होंने अपना मतलब बेनिफिट हासिल करने के लिए जो भी गवर्नमेंट आई है इस्लाम का नारा लगा के उन्होंने किया हुआ है। तो उधर डेमोक्रेसी चलती रही, इधर चलती नहीं है, मतलब रूल ऑफ लॉ चलता रहा, इधर रूल ऑफ लॉ नहीं चलता। बहरहाल बाहर इंडिया तरक्की तो कर गया है, लेकिन उधर हालात अच्छे नहीं है। जिस तरह मुस्लिम्स के साथ वो कर रहे हैं या क्रिश्चियंस के साथ कर रहे हैं या छोटे ज़ात के हिंदुओं के साथ कर रहे हैं, तो उनके हालात तो ठीक नहीं है मुल्क रहने के लिए।
किस चीज़ में? मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि एक सेकुलर स्टेट है वो, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें तो एक रिपोर्ट आई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि इंडिया जो कि सेकंड नंबर पे आया था और कहा था कि भाई यहाँ पर हर मिनॉरिटी सेव है और राइट्स मिल रहे हैं। उसके अलावा मैं आपको आ, मतलब एक फैक्ट तो ये हो गया, उसके अलावा मैं कि वहाँ सिख आप बात कर रहे हैं ना, तो सिख बहुत से ऐसे सिख हैं जो कि इंटरनेशनल बेस बहुत अच्छी पोस्ट पे हैं। मुस्लिम्स की बात कर लूँ तो दूर कहीं नहीं जाते, वहाँ के गयाना के प्रेसिडेंट इरफान अली इंडियन ओरिजिन के हैं और बहुत बहुत ऐसे लोग हैं जो कि आर्मी बेस भी हैं वहाँ पे और मुस्लिम्स हैं। मैं सिर्फ मुस्लिम्स की बात कर रही हूँ, हिंदूज़ की बात नहीं कर रही, उनको वहाँ पर राइट्स हैं। अगर हम अपनी मूवी इंडस्ट्री में देखें, आपके सामने कितने नाम हैं, बाकियों के तो पता नहीं होता लोगों को, लेकिन मूवी इंडस्ट्री का पता होता है। आप मुझे बताएं, अगर ऐसा चलें फिर भी समझ लेते हैं कि भाई बहुत तशद्दुद, बहुत जुल्म से आती है, ऐसा हो तो सारे माइग्रेट ना करें, सारे ना भी करें, मेजोरिटी में ना कर जाए।
जो आप बात करी ना घाना का प्रेसिडेंट, वो खैर मुझे अभी आपसे पता चला है, या ब्रिटिश कह लेंगे जो अभी प्राइम मिनिस्टर है वो भी इंडिया
Indian origin,
Gujarat के फसादात किए थे मोदी ने, अभी वो प्राइम मिनिस्टर है, तो वो मुस्लिम्स के लिए सेफ़ नहीं है, माइनॉरिटीज़ के लिए सेफ़ नहीं है। सिख की बात करें वो इंडिविजुअली किसी उस पर होंगे, लेकिन सिख अभी जो सिद्धू मूसे वाला का मर्डर हुआ है तो उसके पीछे भी यही है कि वो खालिस्तान तहरीक के लिए एक्टिव मेंबर था, उस वजह से उनकी एजेंसीज ने उसे
sorry to say, but यहाँ पे भी तो जर्नलिस्ट के साथ अटैक हुआ था।
हुआ है। तो मैं तो कह रहा हूँ, लेकिन इंडिया और पाकिस्तान के निस्बत ना, इंडिया के निस्बत पाकिस्तान सेफ़ है, तरक्की हम पीछे हैं।
मैं आपको गुजरात की बात बताती चलूँ कि मैं जो बात करूँगी फैक्ट्स पे बात करूँगी। गुजरात की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जो चीज़ें रूनुमा हुई थी बहुत सारी, मैं ये नहीं कह रही कि वहाँ पर ऐसा नहीं हुआ था, हुआ था, लेकिन वहाँ के जो बाकी चीज़ें मिली थी, जो एविडेंस मिले थे, जो रिपोर्ट्स आई थी, उसमें ये क्लैरिफाई नहीं हुआ था कि ये सब कुछ मोदी का किया हुआ है।
तो वो उधर का चीफ मिनिस्टर था ना, तो वो चीफ मिनिस्टर ही रिस्पॉन्सिबल होता है। खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, पाकिस्तान के किसी प्रोविंस में कोई इस तरह का हो नहीं सकता, क्योंकि इधर ये इस तरह की इश्यूज़ नहीं है। लेकिन अगर होगा तो वो ही जो हेड होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा ना, तो वो है। बहरहाल तरक्की इंडिया ने की है, लेकिन जो वो तरक्की जो की है उन्होंने डेमोक्रेसी और रूल ऑफ लॉ पे की हुई है, और पाकिस्तान ने जो नहीं की वो डेमो जो है डिक्टेटरशिप, जिस तरह रिग इलेक्शन होते दो हज़ार अठारह का हुआ था, इससे पहले भी जितने भी इलेक्शन हुए वो रिग होते हैं। अभी इस चीज़ें सारी एस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे को ब्लेम कर रही है, तो उस जो जब तक रूल ऑफ लॉ ईजी नहीं होगा, उनकी गवर्नमेंट नहीं आएगी, तो उसके बगैर नहीं हो सकता ये।
क्या आपको लगता है डेमोक्रेसी स्ट्रॉन्ग हो सकती है और क्या प्राइम मिनिस्टर कोई ऐसा लॉयल हमारे मुल्क में आ सकता है जिससे अवाम की सुनी जाए और एक पाकिस्तान भी उन कंट्रीज़ में शामिल हो जिनकी एक वैल्यू है?
जी कंटिन्यूटी चलेगी ना, जिस तरह दो हज़ार आठ से तेरह के दरमियान पीपल्स पार्टी चली, उनकी गवर्नमेंट अच्छी नहीं चली थी, कोलिशन वीक गवर्नमेंट थी, तो उसके बाद वाइप आउट हो गई ना पीपल्स पार्टी, पंजाब से भी, के पी के पी से आलमोस्ट बलूचिस्तान से भी, सिंध में सिर्फ है। तो इसी तरह अगर कंटिन्यूटी से गवर्नमेंट चलती रहेगी, अगर इमरान खान की पी टी आई गवर्नमेंट भी चलती तो अप्रैल में ला इस।